हेलो दोस्तो जैसा कि आप सभी ने अपने घरों में देखे ही होगे कि रसोई के बरतन गोल आकरीती में ही होते हैं जैसे थाली, ग्लास, कटूरा, भगवना, तावा, चौकी, बेलना, इत्यादी इसी प्रकार के लगबग 99% बरतन गोल ही होते हैं तो क्या आप जानते हैं कि आखिर रसोई के बरतन गोल ही क्यों होते हैं अगर नहीं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें आपको ये पता चल जाएगा कि आखिर रसोई के बरतन गोल ही क्यों होते हैं इसके पीछे दो मुखे कारण है एक तो यह कि पुराने जमाने की जो मिट्टी के बर्तन हुआ करते थे उन्हें चाक पर ही बनाया जाता था और चाक पर बनने के कारण बर्तन गोल आकरीती में ही बनते थे क्यूंकि चाक गोल-गोल ही घुमता है तो इसलिए आज भी वही आकरीती प्रचली थे जो कि आज भी दिवाली की दिनों में जो जलाने वाले दिपक बनाये जाते हैं वो चाक पर ही बनाई जाती है तो आज भी चाक का इस्तमाल हमारे देश में है क्योंकि गाओं में अभी भी कुछ बरतन मिट्टी के ही उपयोग मिलाये जाते हैं दूसरा रीजन यह है कि गोल बरतन की साफ सफाई काफी अच्छे से और जल्दी हो जाती है जैसे आप अगर मान लें कि बरतन अगर चवकोर होता तो उसमें कोने की साफ सफाई सही से नहीं हो पाती और काफी समय और मेहनत करनी पड़ती तो दूसरा रीजन यह भी था कि गोल बरतन रहेगा तो घर की महिलाओं को उसकी साफ सफाई अर्थात बरतन माजने में आसानी होगी और जल्दी से अच्छे से साफ भी हो जाएंगे क्यूंकि बरतन माजना डेली का काम है तो कोई भी व्यक्ति चाहेगा कि काम जल्दी से हो स तो मेरे प्यारे दोस्तों आपको यह जनकारी कैसी लगी यदि अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और सेयर करें और हाँ ऐसे ही जनकारी पराप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें